एक बार नागिन देखती है कि नदी के किनारे उसका बच्चा घायल है, तभी वो जोर से चलाती है, किसने किया ये सब, तब नदी के अंदर से जलपरी कहती है, यहाँ पर बिरजु आया था, इतना सुनते ही, नागिन गुस्से में बदला लेने निकलती है, इधर बिरजु थकान की वज़से आराम करने एक पेर के निचे सो जाता है। नागिन बिर्जू को धुन्टे हुए एक तालाब तक आती है। तभी वहां जलपरी आकर कहती है। तुम्हारे बच्चे के उपर एक पत्थर गिरा था। तो बिर्जू ने ही उसे पानी पिला कर उसकी जान बच लेकिन तभी बिर्जू के चिलाने की आवाज आती है। नागिन जाकर देखती है कि पेर पर रहने वाली चुडेल बिर्जू को पेर के अंदर खीचर ही है। तभी नागिन अपने जादू से बिर्जू को बाहर खिचने की कोशिश कर रही होती है। लेकिन चुडेल उसे चोड़ती नहीं तब नागिन पेड़ पर आग लगा देती है। आग लगते ही चुडेल बिर्जु को छोड़ देती है। और नागिन बिर्जु को खीच कर बाहर निकाल कर बचा लेती है।